बोचपरी सुपस्टार दिनेस लाल यादो निरहुआ और खेसारी लाल यादो में एक बहुत ही बड़ी जंग छिड़ गई है जी हाँ कहने को तो ये दोनों एक दूसरे को भाई भाई कहते हैं लेकिन क्या ये हकीकत में लोगों के सामने दिखने वाला भाई चारा रियल है इसकी परताल तो होनी चाहिए क्योंकि भाई कुछ खबरे ऐसी आ रही है बॉलिवुट गलियारों से चंचन के कि जिससे ये लग रहा है कि इन दोनों के बीच अभी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है जी हाँ आपको तो यादी होगा कि गडेश चतुर्दी के मौके पर निरहुआ ने बैक टू बैक अपने तीन पोस्टर लेकर आए पहला उनकी फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी 3 का दूसरा पोस्टर और फिल्म उन्हीं की सुपर हिट फिल्म का सीक्वल पतना से पाकिस्तान 2 का इन तीनों के पोस्टर लोगों को पसंद भी बहुत आए लेकिन अब खबर आ रहे है कि फिल्म वंदे मात्रम जिसका पोस्टर लोगों को काफी पसंद आया था जिसमें हाथों में तिरंगा लेकर निरहुआ बड़े ही तेजी से दौड रहे हैं उस फिल्म से लेकर एक बहुत ही बड़ी और बहुत ही ब्रेकिंग निउस आ रहे हैं इसले कहेंगे क्योंकि खबर ये आ रही थी कि खेसारी लाल यादो को पहले रजनी समिस्रा ने इस फिल्म के लिए साइन किया था ये वही रजनी समिसरा है जिनोंने खेसारी लाल यादों को लेकर महनी लगा के रखना बनाई थी और जो उस साल की सबसे बड़ी हिट थी लेकिन अचानक इन दोनों के बीज ऐसा क्या हुआ कि रजनी समिसरा खेसारी की जगे ये स्क्रिप्ट दिनेस लाल यादों निरहुआ को थमा दिये आपको लेकर चलते हैं फ्लेश बैग में याद है बलम जी आईला वियो का मोहरशोट जहां दिनेस लाल यादों निरहुआ और काजल रागवानी फिल्म का मोहरशोट दे रहे थे और अब जब फिल्म बन कर तयार हो चुकी है तो निरहुआ की जगे उसमें खेसारी लाल यादों नजर आ रहे हैं ये बात तो अब तक क्लियर नहीं हुई है कि दिनेश लाल यादों निरहुआ ने बलम जी आईला वियू जैसी फिल्म को क्यूं इंकार किया लेकिन ये बात जरूर क्लियर हो गई है कि इस फिल्म में खेसारी का काम करना उन्हीं जरा भी रास नहीं आया था और ठीक खेसार में कोई उंगली करेगा तो वो भी उसे बक्षने वाले नहीं है वैसे खेसारी लाल यादों के लिए इंडिनों हवा ठीक नहीं चल रही है हाँ फिल्में बैक टू बैक हिट जरूर हो रही है लेकिन कॉन्ट्रोवर्सी ने तो उनका पीछा अभी तक नहीं छोड़ा है झाल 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 झाल